तो चलिए शुरू करते हैं। अब तक ने सेक्रेटरी को साइड की और एलविश के ऑफिस के डोर पर नॉक किया। वही अंदर बैठा एलविश सब देख रहा था, क्योंकि इंटीरियर डिजाइन ऐसा था कि वह अंदर से बाहर का सब कुछ देख सकता है, लेकिन बाहर का शख्स उसे नहीं देख सकता। एलविश यहाँ पर अचानक से कहर को देखकर हैरान था। उसने रिमोट से स्कैन किया जिससे कि वह कांच का दरवाजा खुल गया। कहर ने गुस्से से एलविश की तरफ देखा और वह अपनी चेयर पर लीन होकर बैठा था। उसके होठों पर डेविल स्माइल आ गई और वह बोला, वेलकम कहर अग्निवंशी ऊप्स रघुवंशी। अब आगे कहर ने जैसे ही एलविश की डोमिनेटिंग आवाज सुनी, उसके खून के अंदर जैसे चिंगारी लग गई। उसने अपने कदम एलविश की तरफ बढ़ते हुए जोर जोर से ताली मारने लगी और बोली, तो मेरे सामने बैठा शख्स Elvish Agnivanshi, sorry the great Agnivanshi, इतना नीचे गिर जाएगा किसने सोचा होगा। कहर के लहजे और उसके शब्दों को सुनकर एलविश ने पेनी नजरों से उसे देखा और बोला, बिहेव योरसेल्फ कहर रघुवंशी, शायद तुम्हें मालूम नहीं है पर तुम मेरे ऑफिस में खड़ी हो, ये तुम्हारा घर नहीं है। तुम्हारा बिहेवियर के लिए मैं तुम्हें ऐसे धक्के मारकर बाहर निकल सकता हूँ, सिर्फ एक मिनट लगेगा। एलविश का मजाक उड़ाते हुए कहा, और आप कितना नीचे करेंगे? आपको क्या लगता है कि आप ये डर्टी गेम्स खेलेंगे और मैं आपके आगे झुक जाऊंगी? सॉरी मिस्टर अग्निवंशी, कहर रघुवंशी ने कभी झुकना नहीं सीखा। कहते हुए कहर ने गुस्से से एलविश के डेस्क पर पड़ी फाइल को उठाया और उसे दूसरी तरफ फेंक दिया। चिल्लाकर बोलती, तुम एक बिजनेसमैन तो नहीं लगते। एलविश कहर की बातें सुन रहा था, अंदर से तो उसका गुस्सा फूट चुका था, लेकिन फिर भी उसने अपने शब्दों को संजो रखा था। तुम बिजनेसमैन, बिजनेस इंडस्ट्री का नंबर वन किंग अब चोरियां करवाने लगा है किसी को डिमोटिवेट करने के लिए। अब वह इतना नीचे गिर चुका है कि वह अपने लोगों से चोरी करवाता है। तुम्हें क्या लगता है कि एक प्रोजेक्ट कैंसिल होने से तुम कहर रघुवंशी को तोड़ दोगे? तो ये तुम्हारी गलतफहमी है। काइंड योर इन्फॉर्मेशन अग्निवंशी, कहर रघुवंशी ने खुद को मेहनत से बनाया है, किसी के आगे भीख नहीं मांगी है। जो भी हूँ अपने दम पर हूँ, पर तुम क्या हो एलविश अग्निवंशी? कभी खुद के अंदर झांक कर देखा है? तुम मुझसे बदला लेने के लिए इतना नीचे गिर जाओगे, मैं कभी सोचा नहीं था। वह बिजनेसमैन ही क्या जो अपनी प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ को मिक्स करे। तुम्हें जो ट्रिक खेली है खेलो, लेकिन तुम्हारी डर्टी एंड हेल गेम्स से कहर रघुवंशी झुक नहीं जाएगी। तुमने ये सब कर कर अपनी हैसियत दिखाई है कि तुम असल में हो क्या। एलविश का गुस्सा फूट पड़ा और वह जोर से टेबल पर हाथ मारते हुए खड़ा हुआ और चिल्लाकर बोला, तुम यहाँ आकर बदतमीजी कर रही हो और मेरे ऊपर एलिगेशंस लग रही हो, वह भी विदाउट प्रूफ। मुझे प्रूफ की और किसी के सिक्योरिटी की जरूरत नहीं है। नो who I am, तुम कितने गिर सकते हो, ये मुझसे बेहतर कौन बन सकता है। कहर ने एलविश की आंखों में देखते हुए कहा, कहर रघुवंशी I warn you, तुम मेरे ही ऑफिस में आकर मेरी इंसल्ट कर रही हो, तुम्हारे पास कोई प्रूफ नहीं है तो तुम मुझ पर ऐसे ही झूठे एलिगेशन कैसे लगा सकती हो? ऑलवेज गुस्से से कहकर पास आया और उसका हाथ पकड़ लिया और चिल्लाते हुए बोला, तुम मुझ पर झूठे एलिगेशंस लग रही हो, मैंने कोई डिजाइन नहीं जुड़ा है। ओ रियली तुम हो जो मुझे पर बात करना चाहते हो, तुम्हारे सिवा ये हरकत कौन कर सकता है? अब मुझे लगने लगा है कि तुम नंबर वन बिजनेसमैन भी ऐसे ही बने हो, लोगों के आइडियाज चुरा कर। शायद तुम्हें डर था कि मैं तुम्हारे होते हुए आगे कैसे निकल गए। कहर जैसे भी बुनियाद इल्जाम को सुनकर एलविश का दिमाग खराब हो गया और उसने कहर का हाथ जोर से पकड़ते हुए कहा, एलविश अग्निवंशी को किसी को बर्बाद करने के लिए चोरी का या झूठ बोलने का सहारा नहीं चाहिए। वह चुटकियों में जो किसी को भी बर्बाद करना चाहता है बर्बाद कर सकता है और डर्टी गेम्स तुम जैसे लोग खेलते हैं, अग्निवंशी नहीं। अगर तुम्हें प्रोजेक्ट नहीं मिला तो तुम इतना बौखला और पागल जाओगी कि तुम मेरी ऑफिस में आकर मुझ पर ही चिल्ला रही हो और झूठा इल्जाम लगा रही हो, फिर किसने डिजाइन्स चुराए? कहर ने तंज करते हुए कहा। एलविश ने कहर की आंखों में देखते हुए कहा, don't know, लेकिन तुम विदाउट प्रूफ जाकर मुझ पर इल्जाम लगा रही हो, मैं इसके लिए तुम्हें जेल भेज सकता हूँ। कहर ने अपने होठों को भींचा और उसने एलविश का हाथ दूर से झटकते हुए बोले, डरते होंगे सब तुमसे, लेकिन कहर रघुवंशी नहीं, तुम जैसे शख्स को मैं अच्छे से जानती हूँ और तुम पर ट्रस्ट करना तो अपने आप में ही बेवकूफ़ी है, ना इसके कैरेक्टर का पता है और ना ही कमिटमेंट का। कहर की बातों को सुनकर एलविश की भौहें सिकुड़ गई और उसने कहर की तरफ देखते हुए कहा, कैरेक्टर की बातें देखो कर तो कौन रहा है और कमिटमेंट कहते हुए वह जोर से हंसा और बोला, तुम खुद को बेहद अच्छे से जानती हो, तुमने कभी मिरर में देखा है खुद को, इसका परफेक्ट एग्जाम्पल हो तुम कहर रघुवंशी। कहर ने गुस्से से तिरछा मुस्कुरा कर कहा, जस्ट शट अप, जो खुद बेकिरदार हो वह बाकी किरदारों को भी बेकिरदार करने की कोशिश करते हैं। कभी झनकार देखा है खुद के अंदर की किस तरीके के इंसान हो तुम? अगर तुम्हें नहीं पता तो मैं बताती हूँ, द ब्लडी बास्टर्ड. कहर के इल्जाम अब एलविश से बर्दाश्त नहीं हुए और वह जोर से गुस्से में चिल्लाते हुए बोला, शट योर माउथ कहर रघुवंशी, अगर मैं एक्शन लेने पर आ गया ना तो तुम यहाँ मेरे सामने खड़ी होकर अपनी जुबान नहीं चल रही होगी, क्योंकि तुम किस करेक्टर की हो अगर मैं बताने पर आ गया ना यू आर फिनिश्ड, तुम जैसे की औकात नहीं है एलविश अग्निवंशी के सामने कुछ बोलने की। मैं कैसे मान लूं कि डिजाइन चोरी हुए हैं, क्या प्रूफ है तुम्हारे पास? तुम इस बेस पर एलविश अग्निवंशी पर एलिगेशन लग रही हो क्योंकि तुम्हें प्रोजेक्ट नहीं मिला। रियली कहर रघुवंशी, यह है तुम्हारा प्रोफेशनल काम करने का तरीका? कहते हुए एलविश ने कहर का मजाक उड़ाया। हो सकता है कि तुमने चोरी की हो, डिजाइन्स तुमने चोरी कर आए हो और यह भी पॉसिबिलिटी कि तुम उस प्रोजेक्ट के लायक ना हो। कहते हुए एलविश तिरछा मुस्कुराया। क्या है ना कहर रघुवंशी, कभी कभी हमें जिंदगी में मात खाना बहुत जरूरी है और तुम जैसे लोगों को जो एक ही बार में सक्सेस हो जाते हैं ना तभी ओवर कॉन्फिडेंस आता है और उनका यही ओवर कॉन्फिडेंस उन्हें लेकर डूब जाता है और तुमसे ये बर्दाश्त नहीं हो रहा कि वह प्रोजेक्ट तुम्हें नहीं मिला इसलिए तुम बौखला कर पागल हो गई हो। कभी कभी हमें हारना भी एक्सेप्ट करना पड़ता है और फेस करो। एलविश की बातों को सुनकर कहर का खून खौल गया। और जैसा कि तुमने कहा कि तुम मुझ पर ट्रस्ट नहीं करती तो मैं तुम पर ट्रस्ट क्यों करूंगा, ना ही हमारा कोई प्रोफेशनल रिश्ता है और नहीं कोई पर्सनल रिश्ता। ये तुम्हारा प्लान हो सकता है या ट्रैप भी मुझे फंसाने का, मेरी इमेज को डाउन करने का या मेरी रेपुटेशन को गिराने का, और मेरे एक शब्द से तुम्हारा करियर स्पॉइल हो सकता है, तो डोंट चैलेंज मी वरना एलविश अग्निवंशी क्या है मैं तुम्हें दिखाऊंगा। कहर ने एलविश की आंखों में झांकते हुए उसका मजाक उड़ाया और कर भी कर सकते हो तुम्हें और आता भी क्या है लोगों को डिफेम करना या खुद के झूठ को कॉन्फिडेंस से सच बोलना कि मैं तुम पर कैसे बिलीव कर लूं कि तुम वह नहीं हो जिसे डिजाइन स्टोरी नहीं करवाई, क्योंकि यहाँ पर सबसे ज्यादा नफरत तुम मुझसे करते हो और ये तुम भी अच्छे से जानते हो। Who the hell are you जो मेरे कैरेक्टर को जज कर रहा है? कभी तुमने मेरा मैं अपना फेस देखा है कि तुम क्या हो? एलविश अग्निवंशी की जुबान पक्की है, वह अपनी जुबान से कभी मुकरता नहीं है। अगर मैंने कहा कि मैंने डिजाइन्स नहीं चोरी किया तो इसका मतलब है कि मैंने डिजाइन्स नहीं चोरी कराए। हो सकता है कि यह तुम्हारा पार्टनर ने किया हो। कहर हैरान हो गई और एलविश को देखने लगी। फिर उसे समझ में आया कुछ देर सोचकर एलविश किसकी बात कर रहा है। अक्सर लोगों को यही गलतफहमी हो जाया करती थी कि समीर उसका हस्बैंड है और शायद से गलतफहमी का शिकार एलविश है, लेकिन कहर का कोई इरादा नहीं था एलविश को सफाई देने का, क्योंकि वह उसके लिए कोई मैटर नहीं करता। उसने रूडली कहा, मेरे पार्टनर या मेरे साथ इन्वॉल्व किसी शख्स को अपने जैसा समझना की भूल मत करो, तुमसे ज्यादा कई गुना ट्रस्ट है मुझे उसे पर खुद से भी ज्यादा। कहर की बातें सुनकर एलविश ने अपने होठों को भींच लिया। क्यों, मैं कैसे मान लूं कि तुम सच बोल रही हो? क्या पता ये तुम्हारे हस्बैंड एंड वाइफ का कोई प्लान हो मुझे डीपीएम करने का। एलविश की लहजे में टोंट को महसूस कर कहर ने गुस्से से कहा, डोंट यू जज। अगर तुम्हें कुछ चाहिए तो तुम मुझे सीधा सीधा बोल सकती हो, यहाँ पर हंगामा करने की जरूरत नहीं है। सो टेल मी क्लियरली, क्या तुम्हें चाहिए, पैसा या प्रोजेक्ट? क्योंकि तुम जैसे हर दूसरे दिन यहाँ पर आकर तमाशा करते हैं, मेरे लिए कोई नया नहीं है। फिर अपनी वॉच की तरफ देखते हुए बोला, मुझे इम्पोर्टेंट मीटिंग भी खत्म करनी है, इतना टाइम नहीं है कि तुम पर वेस्ट करूं। मेरे पास भी इतना फालतू टाइम नहीं है कि मैं तुम्हारे जैसे की शक्ल देखूं और अपना ये दो कौड़ी का एटीट्यूड किसी और को दिखाना मुझे नहीं मारती होगी लड़कियां तुम पर ऐसे, लेकिन तुम्हें देखकर मेरा दम घुट रहा है। ब्लडी बास्टर्ड। एलविश ने बंसी के मुंह से दोबारा खुद के लिए ब्लडी बास्टर्ड सुना तो उसे गुस्सा आ गया और वह बोला, अगर तुमने एक और बार यह शब्द बोला तो तो क्या कर लोगे तुम? Elvish Agnivanshi the great Elvish Agnivanshi bloody bastard.
एलविश ने गुस्से से कहर की कमर को झटके से पकड़ा और अपने करीब करते हुए एकदम से लेकर घूम गया, जिससे कहर ने संभालने के लिए पीछे के टेबल को पकड़ लिया और एलविश उस पर झुक गया। उन दोनों की गुस्से भरी सांस एक दूसरे से टकरा रही थी। कहर ने एलविश की आंखों में नफरत से देखा और एलविश भी उतनी ही नफरत से उसे देख रहा था। Don't provoke me Kahar Agnivanshi, bloody bastard bastard bastard. Elvish की सारी नसें गुस्से में उभर आई थी। अचानक से कहर का मुंह बंद हो गया और उसकी आंखें चौड़ी हो गई। असल में एलविश ने गुस्से से उसे किस कर लिया। एलविश इतने में ही नहीं रुक, उसने कहर के होठों को अपने दांतों के नीचे जोर से दबा दिया, जिससे कहर करहा उठी और एलविश को खुद से दूर धक्का देने लगी। लेकिन अचानक से एलविश एग्रेसिव हो गया था और उसने बिल्कुल उम्मीद नहीं की थी कि वह ऐसा भी कुछ करेगा। एलविश इस वक्त सब कुछ भूल गया था और अपने गुस्से को ठंडा करने के लिए वह बस कहर को चुमे जा रहा है, जैसे उसे पनिश कर रहा था, क्योंकि अभी कहर ने उसके करेक्टर पर उंगली उठाए एलिगेशन लगाया। वही शब्द एलविश को खटक रहे थे। कहर एलविश को अपने नाजुक हाथों से उसके सीने पर मुक्का मार रही थी। उसकी आंखों के सामने फाइव साल पहले की वह रात घूमने लगी और एकदम से उसके आंखों जलने लगी और उसने एलविश को अपनी पूरी ताकत से दूर धकेल दिया। एलविश कहर से तीन कदम दूर हो गया। कहर सीधी खड़ी हुई और एलविश को नफरत से देखते हुए बोली, मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। How dare you, तुमने मुझे मेरी परमिशन के बिना किस किया, ये है तुम्हारा स्टैंडर्ड। कहर गुस्से से आगे बढ़ी और उसने एलविश पर चिल्लाते हुए कहा, तुम हिम्मत कैसे हुई, तुम खुद को समझते क्या हो एलविश अग्निवंशी। कहर अपने होठों को गुस्से में रगड़ने लगी, जैसे वह एलविश की छुअन तक अपने से मिटा देना चाहती हो। उसने जब देखा कि कहर को उसे इतनी घिन और इतनी नफरत है, ये देखकर उसने अपने हाथों की मुट्ठियां बना ली। कहर ने गुस्से से एलविश को देखते हुए कहा, मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं एलविश अग्निवंशी, अगर दम है तो सामने से वार किया करो, पीठ पीछे नहीं, क्योंकि पीठ पीछे कायवार करते हैं और I hope कि तुम मर्द हो। कहर के ये कपाक्ष भरेन शब्दों को सुनकर कर भी एलविश भी गुस्से से बोला, तुमसे बेहतर कौन जान सकता है कि मैं मर्द हूँ या नहीं। कहर ने जैसे ही यह सुना उसका खून जलने लगा और उसने चिल्लाकर कहा, तुम अपनी लाखों गर्लफ्रेंड से पूछे जिनके साथ तुम रहते हो, वह तुम्हें बताएंगे कि तुम हो या नहीं। एलविश ने जैसे ही कहर के ये बातें सुनी वह गुस्से से बोला, कहर रघुवंशी, तुम अपनी लिमिट क्रॉस कर रही हो और जो तुमने अपनी लिमिट क्रॉस की उसका क्या। एलविश ने अपनी गुस्से से कहा, गेट आउट। कहर भी चिल्लाते हुए बोली, मुझे भी तुम्हारी शक्ल देखने का शौक नहीं है। कहते हुए उसने टैक्स पर पढ़ा।
सामान जमीन पर गिरा दिया और पो पटकते हुए वहां से बाहर चली गई। एलविश अपने दांत पीसकर रह गया क्योंकि पहले किसी ने उसकी इतनी बेइज्जती नहीं की थी। कहर को इतने गुस्से में बाहर आते देखकर बाहर खड़ी एलविश की सेक्रेटरी भी सहम गई और उसने कहर के रास्ते में आने की बिल्कुल कोशिश नहीं की। कहर तूफान की तरह आई थी और आंधी की चली गई। एलविश ने गुस्से से टेबल पर पांच मारा और चिल्लाया, कहर। वही कहर जा रही थी तो पास सारा स्टाफ सही देख रहा था। वहां पर गॉसिप होने लगी, यह लड़की कौन है, शायद बॉस की नई गर्लफ्रेंड है। यस, ये सर की नई गर्लफ्रेंड ही होगी, वरना किसकी इतनी हिम्मत कि वह ऐसे सर के केबिन में घुस जाए। वाइफ तो नहीं हो सकती क्योंकि सर की वाइफ सुनने में आया था कि फाइव साल पहले मर गई थी, उनकी डेथ हो चुकी है। कहर ने जैसे ही यह सुना उसके कान खड़े हो गए और उसकी जो कदम अभी तक तेजी से चल रहे थे ठहर से गए और आंखों में हशकाने लगे। कहर ने गुस्से से अपनी आंखों को बंद किया और वहां से चली गई। कहर अपनी कार में थी और बारिश हो रही थी, गुस्से से उसकी आंखों में आंसू थे। वहां पर बहुत ट्रैफिक था और जाम लगा हुआ था। कहर भी उस जाम में फंसी हुई थी। इस पल उसने अपना सिर कार से हल्का बाहर निकाला। कार गाड़ियों की लंबी कतार को देखा और अगल बगल देखने लगी। उसे अपने बच्चों के पास जाना था, वह गुस्से में उन्हें अकेला छोड़कर ही आ गई थी। इस वक्त कहर की नजर अचानक से एक कार में गई और ड्राइविंग सीट पर बैठे शख्स को देखकर उसकी आंखें चौड़ी हो गई। उसने शख्स को देखा और बोली, यह यहाँ पर कैसे? एलविश अग्निवंशी तो ऑफिस में था, तो ये यहाँ पर कैसे आया? इसने कपड़े कब बदले? कहर की आंखों में गुस्सा उतर आया। तभी उसे कार ने कट किया और वापस से बैक लेकर चली गई। ट्रैफिक धीरे धीरे कम हो गया और कहर थोड़ी ही देर में अपने होटल पहुंच गई। पहुंचते ही सबसे पहले वह अपने फ्लैट में गई और अपने तीनों बेटों को ढूंढने लगी। विहान, आहान, ईशान बेटा कहाँ हूँ? उसी पल विहान जाकर कहर के पर लिपट गया और अपनी बड़ी बड़ी आंखों में मोटे मोटे आंसू लिए बोला, मम्मा आप कहाँ चले गए थे, मुझे आपकी फिक्र हो रही थी। कहर ने जैसे ही विहान को देखा उसकी आंखों में सुकून उतर आया और वह बैठ गई। विहान के गालों पर किस करते हुए बोली, मम्मा को जरूरी काम आ गया था इसलिए उन्हें जाना पड़ा था। आहान और ईशान कहाँ हैं? तभी ईशान आहान नन्हे नन्हे पैरों से भागते हुए अपने मम्मा के पास आए, बोले, मम्मा मिस you. कहर ने जब अपने तीनों बेटों को इतना डरा हुआ देखा तो उनको हक करते हुए प्यार से बोली, क्या हुआ, इतने परेशान क्यों लग रहे हो? विहान, आहान और ईशान तीनों ने अपनी मम्मा को जोर से हक कर लिया और बोले, मम्मा जब आप नहीं थे तो हम डर गए थे कि आप कहाँ चले गए। ईशान, विहान, आहान आपको ढूंढ रहे थे। कहर ने जब अपने तीनों बेटों को खुद के लिए इतना परेशान होते देखा तो मुस्कुरा दी और बोली, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बस थोड़ी देर के लिए नीचे गई थी किसी काम से और तुम तीनों अभी तक सोए नहीं। कहर ने बारी बारी से अपने तीनों बेटों को दुलारा और फिर उन्हें लेकर सोफे पर आकर बैठ गई और बोली, तुम तीनों मम्मा को लेकर इतना परेशान क्यों हो जाते हो? क्योंकि डैडा नहीं है, फिर आपको हमें ही आपके प्रोडक्ट करना है ना। कहर ने जैसी अपने तीनों बेटों की प्यारी सी बातें सुनी तो उसका दिल भर गया कि उसके नन्हे नन्हे शैतान अभी से उसे प्रोडक्ट करना चाहते हैं। तीनों ही अपनी मम्मा से लिपटे हुए थे क्योंकि उन्हें लगा था कि उनकी मम्मा उनसे गुस्सा होकर चली गई, इसलिए तीनों रोन भी लगे थे। अगर कहर थोड़ी देर में नहीं आती तो ये तीनों रो रो कर समीर को कॉल भी करने वाले थे। एलविश अपनी काबू में गुस्से से बैठा हुआ था और उसके दिमाग में कहर के ही शब्द गूंज रहे थे। उसने जो पेपर वेट अपने हाथ में पड़ा हुआ था उसे उठाकर सामने गुस्से से फेंका और बोला, मेरी ही ऑफिस में आकर तुमने मेरी बेइज्जती की है कहर रघुवंशी, इसकी कीमत में चुकानी पड़ेगी तुम्हें, मैं छोड़ूंगा नहीं। कहर ने उसके पर पैशन पर पॉइंट किया था और उसे पर एलिगेशन लगाए थे, इसके बारे में उसे पता भी नहीं है। वह इतनी गंदी ट्रिक नहीं खेलता, ये शब्द तो उसके कानों में खटक रहा था। प्लेबॉय कहर अपने बच्चों को उनके कमरे में लेकर आ गई थी और उन्हें बेड पर सुला रही थी। तुम तीनों जल्दी से सो जाओ, सुबह जल्दी उठना और हमें डॉक्टर अंकल के पास जाना है। लेकिन क्यों मम्मा? विवान ने मुंह बनाते हुए कहा, क्योंकि तुम दोनों का कोई और भी टेस्ट होगा, चलो अब अच्छे बच्चे बनो और सो जाओ। कहते हुए कहर उनसे बाहर चली आई। उसे अचानक से कुछ याद आ गया था। कहर के जाने के बाद वहां ईशान और आहान उठकर बैठ गए और दोनों विहान को घूरने लगे। तुमने तो कहा था कि मम्मा हमसे गुस्सा होकर चली गई है, वह हम तीनों से नाराज हैं, मम्मा अभी भी हमसे गुस्सा है, वह तो जाहिर नहीं कर रहे क्योंकि हम बीमार हैं ना, इसलिए मुझे तो लगता है कि कहीं मम्मा गुस्से में हम तीनों को छोड़कर ना चले जाए। ये सुनकर तो ईशान और आहान दोनों ही डर गए और उन्होंने रोना शुरू कर दिया। मम्मा ऐसा नहीं करेगी, वह तो हमसे प्यार करती है, मैं कल मम्मा को सॉरी बोल दूंगा, आहान ने कहा। जिस पर ईशान बोला, मैं भी मम्मा को सॉरी बोल दूंगा। विहान ने भी रोते हुए कहा, मैं भी वहीं कहर समीर से बात कर रही थी कि वह आया नहीं था क्योंकि वह शाम को आने वाला था, तो समीर ने उसे बताया कि वह किसी काम में फंस गया है और उसे आने में टू दिन लग जाएंगे। ये सुनकर कहर ने कहा, ओके तुम अपना टाइम लो और इधर की टेंशन मत लेना। समीर से कहा कि तीनों बच्चों का ख्याल रखें और वह जल्दी ही आ जाएगा। कहर ने मुस्कुराते हुए कहा, ओके, वह तीनों भी तुम्हें बहुत मिस कर रहे हैं। कहर ने समीर को यह नहीं बताया कि कांटेक्ट उनके हाथ नहीं लगा, वह समीर को सामने से इन्फॉर्म करना चाहती थी। अगली सुबह खर अपने बच्चों को लेकर अस्पताल पहुंच गई और डॉक्टर थॉमस पर्सनली अहान और विहान का चेकअप कर रहे थे और उनकी मेडिकल रिपोर्ट देखने के बाद उन्हें इतना तो अंदाजा हो गया था कि बच्चों को जो डिसऑर्डर है वह उनकी मम्मा के टच से रिएक्ट नहीं करता है और अभी कहर के डीएनए टेस्ट की कोई रिपोर्ट नहीं आई थी क्योंकि कहर के ब्लड सैंपल्स का टेस्ट कर रहे थे। उन्हें ये जाना था कि कहर के टच से उसके बच्चों पर इफेक्ट क्यों नहीं होता। विहान और विवान दोनों ही अपनी मम के सामने चुपचाप बैठे हुए थे क्योंकि वह नहीं चाहते थे कि उनकी मम्मा उन्हें डांटे कल की तरह फिर गुस्सा हो जाए। कहर ने जब अपने तीनों बेटों का जितना शांत देखा तो वह हैरान हो गई और वह सोचने लगे कि इन तीनों को क्या हो। कहर ने जब अपने तीनों बेटों का जितना शांत देखा तो वह हैरान हो गई और वह सोचने लगे कि इन तीनों को क्या हो। कहर को अपने बेटों की फिक्र होने लगी कि कहीं उसके बेटे बीमार तो नहीं है, तीनों इतने शांत कैसे हैं। जब डॉक्टर थॉमस ने विहान और अहान से पूछा कि अब तुम दोनों पहले से कैसा फील कर रहे हो। विहान डॉक्टर अंकल हमें यहाँ पर कब तक आना है? डॉक्टर थॉमस विहान को दिखा जो उन्हें घूर घूर कर देख रहा था। डॉक्टर थॉमस को विहान किसी एक सक्सेस जैसा नजर आ रहा था। उन्होंने कहा जब तक आप दोनों सही नहीं हो जाते जब तक आपको आना होगा। कहर ने डांटे हुए कहा विहान वह जो तुमसे सवाल कर रहे हो तुम बस उनका जवाब दो, तुम्हें एक्स्ट्रा बोलने के लिए किसने कहा और थोड़ा रेस्पेक्ट से। अपनी मम्मा की डांट सुनकर विहान चुप हो गया। कहर ने डॉक्टर की तरफ देखते हुए कहा thank you so much doctor, मैं आपको अभी विहान और अहान की सारी पिछली सारी मेडिकल रिपोर्ट देता हूँ। कहर ने डॉक्टर थॉमस को विहान और अहान के सारी मेडिकल रिपोर्ट्स दे दी। Doctor Thomas and medical reports को चेक करने लगे और वहां से जाते हुए बोले आप यहाँ पर रुकिए, मैं बस अभी आता हूँ। कहर अपने तीनों बेटों को घूरने लगे और बोली क्या हुआ तुम तीनों आज इतने शांत क्यों, किसी ने कुछ कहा क्या? तीनों ने घोड़े से सूरत बना ली और बोले मम्मा कुछ नहीं हुआ है। कहर ने कहा फिर तुम तीनों ने आज सुबह से कोई शैतानी नहीं की, शैतानी करने पर आप गुस्सा करते हो ना, अभी भी हमसे गुस्सा हो क्या? कहते हुए विहान और विवान की आंखों में मोटे मोटे आंसू आने लगे और वह अपनी मम्मा के पैरों से लिपटे हुए बोले मम्मा हमें छोड़कर मत जाना, हम अब कभी भी शैतानी नहीं करेंगे, आप हमसे नाराज ना होना। कहर जैसे ही अपने बेटों की यह बात सुनती और उन्हें डरा हुआ देखा तो बोली यह तुम तीनों से किसने कहा कि मैं तुमसे गुस्सा हूँ या नाराज हूँ? अपने तीनों बेटों की बातें सुनकर कर उसे उन पर बहुत ही ज्यादा प्यार आ गया और वह बोली तुम तीनों बहुत ज्यादा दिमाग लगाते हो, न जाने क्यों मेरे बेटे इतना सोचते हैं। इधर एलविश भी अपनी दादी से मिलने हॉस्पिटल आया हुआ था और डॉक्टर थॉमस से अपना चेकअप करने भी, क्योंकि टू दिन पहले तक तो उसकी भी हालत बहुत खराब थी। कहर ने अपने तीनों बेटे को वार्ड में ही छोड़ और फिर डॉक्टर थॉमस के केबिन की तरफ जाने लगी। वही सामने से आ रहे एलविश ने भी कहर को नहीं देखा और उन दोनों का एक दूसरे से दोबारा से टकराव हो गया, जिससे कहर ने अपना सिर उठाकर एलविश को देखा तो वह गुस्से से बोली अंधे हो गया हो तो दिखता नहीं है, ये जानबूझकर ऐसा करते हो क्या, तुम देखकर नहीं चल सकती? एलविश ने भी गुस्से में कहा मेरे पास तुमसे बकवास करने के लिए वक्त नहीं है। कहते हुए वह एलविश को इग्नोर कर वहां से जाने लगी। एलविश ने जब कहर को खुद के द्वारा इस तरीके से इग्नोर होते हुए देखा तो इंसल्ट फील की और उसका हाथ पकड़ते हुए गुस्से में बोला, रघुवंशी तुम अपने लिमिट्स क्रॉस कर रही हो। अब क्या तुम मुझे बताओगे कि मुझे किसके साथ कैसे बिहेव करना है? Don't talk to me, I am not interested in you. तुम्हें देखकर मेरे सिर में दर्द होने लग जाता है और मुझे बहुत गुस्सा आता है। स्टे अवे, तुम मुझसे दूर रहो और खुश रहो। कहते हुए कहर वहां से चली गई। एलविश अपने दांत पीसकर रह गया। कहर वहां से गुजरी रही थी कि उसे कोई जानी पहचानी आवाज सुनाई दी और उसने उसे तरफ देखा और हैरान हो गई, क्योंकि सामने से उसका भाई और माँ आ रहे थे। इतने दिनों बाद उन्हें देखकर कर अपनी जगह पर सुन खड़ी रह गई और जल्दी से घूमी। उसकी आंखों में आंसू आ गए। इतने साल बीत गए थे और अचानक से आज अनएक्सपेक्टेड उन्हें देखने के बाद उसके कई मोशंस आ गए थे और उसे रोना आ रहा था। अगर पहले की बात होती तो वह दौड़कर उनके पास जाती और उन्हें गले लगाकर रोने लगती, लेकिन यहाँ आने के बाद जब उसके पति ने ही उसे जीते जी मार दिया और दुनिया की नज़र में भी वह मर चुकी है, तो वह अपने पेरेंट्स के सामने नहीं आना चाहती है। अब वही सामने से आ रहे कहर का भाई और उसकी माँ ने पीछे से कहर को देखा और वह उसे पहचान नहीं पाए और वार्ड के अंदर चले गए। उनके जाने के बाद कहर ने भी अपने आंसू पहुंचे और धीरे से वहां से निकल गई। उसका भाई पहले से बड़ा हो गया है, उसकी माँ पहले से बीमार लग रही है। कहर को अब उनकी भी फिक्र हो रही है और वह उन्हें देखना चाहती है, लेकिन चाहकर भी ऐसा नहीं कर पाएगी। इधर एलविश डॉक्टर थॉमस के केबिन में गुस्से से बैठा हुआ था। इतने गुस्से में देखा तो वह डर गए और सोचने लगा, सुबह सुबह राक्षस को क्या हो गया। एलविश को इतने गुस्से में देखकर उनकी भी हिम्मत नहीं हो रही थी कि वह बात कर ले उससे। कहर अभी कॉरिडोर से होकर गुजरी रही थी कि वह किसी से टकरा गई और वह शख्स कोई और नहीं बल्कि एलविश की एक्स मदर सुमित्रा थी। सुमित्रा को देखने के बाद तो कहर घबरा गई और वही सुमित्रा ने कहर को दिखा और सोचने लगी कि क्या उसने कुछ गलत देख लिया। कहर ने अपनी नजरें नीचे झुका लिया और वहां से जाने लगी। सुमित्रा ने कहर को जाते हुए देखा और टोकते हुए बोली, जरा सुनो। कहर के कदम थम गए। तुम्हारी रिंग गिर गई है। ये सुनने के बाद कहर नीचे झुककर जल्दी से अपनी रिंग उठा लेती हैं और वहां से जाने लगी। कहर को इतनी जल्दी वहां से जाता देख हुआ सुमित्रा और हैरत नजरों से उसे देखती रही और सोचने लगी, क्या ये जिंदा है? कहर को समझ नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है उसके साथ। उसका सच तो उसके सामने आ रहा है जिससे वह डरती है। कहर वापस अपने बेटों के पास आ गई और उन्हें गले लगाकर उसे सुकून महसूस हुआ और उसके अंदर जो बेचैनी थी वह शांत हो गई। अहान, विहान, ईशान तीनों ही कहर के पास बैठे हुए थे और उससे बातें कर रहे थे। कहर अपने बेटों की बातें सुनकर हंस रही थी। वही एक शख्स कहर और उसके तीनों बेटों को देख रहा था और उसने अपने होठों को भींच रखा था और उसकी आंखें भरी हुई थी। कहर अपने तीनों बेटों के साथ बैठी हुई थी और उसके तीनों बेटे उससे चिपक कर बैठे हुए थे और उससे बातें कर रहे थे, क्योंकि उन तीनों को सिर्फ अपनी मम्मा के पास रहना था। वही कोई और शख्स उन्हें देख रहा था, उसकी आंखें भरी हुई थी और दरवाजे पर उसकी पकड़ मजबूत थी। वह कोई और नहीं बल्कि एलविश था। एलविश से ये देखा नहीं जा रहा था। जब जब वह देखा था तो उसे कहर का धोखा याद आता था कि वह किसी और आदमी के साथ उसे छोड़कर भाग गई थी, जो उसकी गुरूर उसके स्वाभिमान को अपने पैरों तले कुचल कर चली गई। वह औरत इतनी खुश कैसे रह सकती है? कहर की खुशियां एलविश की आंखों में कंकड़ की तरह खटक रही थी। वही डॉक्टर थॉमस अपनी वाइफ को बाहर छोड़ने जा रहे थे क्योंकि वह उनके लिए लंच लेकर आई थी। उनकी वाइफ भी एक स्कूल में प्रिंसिपल है, इसके बावजूद भी वह उनका बहुत अच्छे से ध्यान रखती थी। अपनी वाइफ को पार्किंग एरिया में छोड़ने के बाद डॉक्टर थॉमस वापस हॉस्पिटल के अंदर आ ही रहे थे कि उनकी नज़र एक जाने पहचाने शख्स पर गई और वह हैरान हो गए क्योंकि उनके सामने ही एलविश एक लड़की को हग कर रहा था। उन्हें अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा था। उसके बाद एलविश कार में बैठा और उस लड़की के साथ वहां से चला गया। यह नज़ारा डॉक्टर थॉमस को हजम नहीं हो रहा था। मिस्टर एलविश रघुवंशी की डिसऑर्डर ठीक हो गया है क्या? वह कैसे किसी वुमेन को हग कर सकते हैं और उनकी एलर्जी ने रिएक्ट क्यों नहीं किया? डॉक्टर खुद से ही कहता है। अपने इन्हीं सवालों के साथ वह वापस अस्पताल में आ गया और अपने केबिन में आकर इस बारे में सोचने लगा। उन्होंने तो अभी तक एंटीडोट भी नहीं मिला था, फ्री कैसे पॉसिबल है क्योंकि जो दवाइयाँ वह देते हैं उसका असर होने में भी 45 घंटे लगते हैं, उसके बाद ही रिजल्ट मिलता है और वह सिर्फ एलर्जी को कंट्रोल करने के लिए है। डॉक्टर थॉमस अभी यह सब सोच ही रहे थे कि उन्हें याद आता है कि उन्हें कहर के बच्चों का भी चेकअप करना था, इसलिए वह अपनी जगह से खड़े होते हैं और वहां से कहर के बेटों की तरफ निकल पड़ते हैं। तभी उनकी नज़र एलविश पर गई जो दरवाजे पर खड़ा कर और उसके बच्चे को देख रहा था। ये देखकर तो उनके पैर जमीन खिसक गई क्योंकि अभी थोड़ी वक्त पहले ही उन्होंने एलविश को किसी और लड़की के साथ कार में जाते हुए देखा था और अभी यह अचानक से यहाँ कैसे, वह कंफ्यूज हो गए थे टोटली और उन्हें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। इसलिए उन्होंने कहा, मिस्टर इग्निवंशी आप यहाँ पर? एलविश ने जब डॉक्टर थॉमस की आवाज़ सुनी तो उसने सिर घूमकर उसके तरफ देखा। एलविश के चेहरे को देखते हुए डॉक्टर थॉमस डर गए। एलविश ने कहा, what happened? Doctor Thomas ने कहा, आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं? अभी तो आप यहाँ से चले गए थे ना? मुझे आपसे कुछ सवाल करने हैं, क्या आप मेरे साथ मेरे केबिन में आ सकते हैं? एलविश ने डॉक्टर थॉमस को एक नजर देखा और बोलना ओके। डॉक्टर थॉमस ने कहर की तरफ देखा और फिर सोचने लग, एलविश इग्निवंशी कहर को इतनी गौर से क्यों देख रहा था? क्या वह कहर को जानता है? क्योंकि जिन नजरों से एलविश कहर को देख रहा था वह नजरें मामूली तो नहीं थी। एलविश और डॉक्टर थॉमस जैसे ही केबिन में आए, डॉक्टर थॉमस ने एलविश की तरफ देखते हुए कहा, क्या आपका डिसऑर्डर ठीक हो गया है। एलविश ने जैसे ही डॉक्टर थॉमस का ये सवाल सुनाओ उसने भाव में आकार कहा, what nonsense, यह आप कैसी बातें कर रहे हैं? क्या आपने मुझे एंटीडोस दिया? आप इतने सालों से मेरे डॉक्टर हैं, लेकिन अभी तक आपसे कुछ नहीं हुआ। मैं आपको मिलियन यूं ही नहीं देता। डॉक्टर थॉमस ने जब एलविश को इतना भड़कते हुए देखा तो उन्हें समझ नहीं आया कि उन्होंने तो सिर्फ एक सवाल किया था तो इतना क्यों भड़क रहा है। उन्होंने अपनी बात कंटिन्यू करते हुए कहा, अब क्या आप लेडीज को टच करते हैं तो आपकी बॉडी पर रैशेज नहीं होते? तुम कहना क्या चाहते हो, साफ साफ कहो, एलविश चिढ़ते हुए बोला। मैंने आपको अभी पार्किंग एरिया में एक वुमेन को हग करते हुए देखा और मुझे यकीन नहीं हुआ। मैं आपसे कंफर्म करना चाहता हूं कि क्या आपका डिसऑर्डर ठीक हो गया या बात कोई और है, डॉक्टर थॉमस ने एलविश से कहा। एलविश ने जैसे ही डॉक्टर थॉमस की बात सुनी उसने अजीब सा रिएक्शन देते हुए कहा, मैं पार्किंग एरिया में कब गया? तुमने किसी और को देखा होगा। डॉक्टर थॉमस हैरान हो गए। उन्होंने कहा, यह आप कैसी बातें कर रहे हैं, वह आप ही थे। तो तुम कहना चाहते हो कि मैं झूठ बोल रहा हूँ? एलविश डॉक्टर थॉमस पर गुस्सा करते हुए कहता है, मैं ऐसा कुछ नहीं कह रहा हूँ, लगता है मुझे गलतफहमी हुई हो, डॉक्टर थॉमस ने धीमे से कहा। एलविश डॉक्टर थॉमस को अपनी अच्छी नजरों से देखते हुए कहता है, क्या तुम्हें कोई एंटीडोस मिला? मुझे कब इस डिसऑर्डर से छुटकारा मिलेगा? हम कोशिश कर रहे हैं और हाल ही में हमें आपके ही डिसऑर्डर के सिम्टम दो और बच्चों में देखने को मिले हैं। आपकी तरह ही उनकी बॉडी भी वुमेन के इफेक्ट होती है और उन्हें भी रैशेज हो जाते हैं। ये सुनकर एलविश ने डॉक्टर थॉमस से सवाल किया, कौन दो बच्चे? कहर रघुवंशी के बेटे। डॉक्टर थॉमस की कही गई शब्दों को सुनकर एलविश ने उनकी तरफ देखा और बोला, क्या अभी क्या कहा आपने? डॉक्टर थॉमस ने एलविश की फेस की तरफ देखते हुए कहा, आपकी तरह ही ये डिसऑर्डर्स हमें दो बच्चों में और मिले हैं और वह बच्चे कहर रघुवंशी के हैं, उनके बेटे विहान और अहान। आपकी तरह डिसऑर्डर के सिम्टम्स उनके अंदर भी पाए गए हैं, उनकी बॉडी भी आपकी तरह ही वुमेन के टच से अलज रिएक्ट करने लगती है, डॉक्टर थॉमस ने एलविश से कहा। ये सुनकर एलविश दंग रह गया और विश्वास से डॉक्टर थॉमस की तरफ देखते हुए बोला, डॉक्टर आयुषो यस, मैं आपको ये पूरी कंफर्मेशन के साथ बोल रहा हूँ, उसने कहर के बेटों की फाइल्स एलविश को देते हुए कहा। आप खुद भी चेक कर सकते हैं, आपको जो मेडिसिन दी जाती है हमने वह मेडिसिन उनको भी दी और आपकी ही तरह कुछ घंटे बाद वह ठीक हो गए। एलविश जैसे जैसे अहान और विहान की मेडिकल रिपोर्ट को देख रहा था वैसे वैसे उसके भाव बनते बिगड़ते जा रहे थे। उसने आखिर में मेडिकल रिपोर्ट को बंद किया क्योंकि एक बार वह उसे दोबारा चेक करना चाहता था, इसलिए उसने सोचा कि वह उसे घर लेकर जाएगा। उसके दिमाग में कई सवाल आ चुके थे। उसे दिन डॉक्टर थॉमस की तरफ देखते हुए कहा, और आप कब से उनके केस को हैंडल कर रहे हैं? डॉक्टर थॉमस ने कहा, अभी टू दिन पहले ही मुझे इनके बारे में पता चला और इनके वक्त पर और भी टेस्ट हो रहे हैं। दूसरी तरफ कहर ने अपने बच्चों की तरफ देखते हुए कहा, चलो अब हमारा घर जाने का वक्त हो गया। ये सुनकर अहान, विहान और ईशान तीनों ही खुश हो गए और उछल पड़े क्योंकि उन्हें अस्पताल में आना अच्छा नहीं लगता था। यहाँ पर मेडिसिन्स की स्मेल उन्हें पसंद नहीं थी। कहर के तीनों बेटे उसके आगे चल रहे थे और कहर उनके पीछे पीछे। कहर के बच्चों को देखा था, वह सब उन्हें देखता ही रह जाता था क्योंकि वह इतने प्यारे थे कि उनसे से नजरें नहीं जाता थी। वही एलविश भी एक कोने में खड़ा होकर कर और उसके बच्चों को देख रहा था। उसकी नज़र तीनों बच्चे पर बराबर बनी हुई थी। उसे तीनों बच्चों में ज्यादा फर्क नजर नहीं आ रहा था क्योंकि दिखने में तीनों एक जैसे ही थे लगभग। एलविश के हाथ में जो मेडिकल रिपोर्ट थी उसने मजबूती से पकड़ रखी थी और उसके दिमाग में अब कई सवाल थे जिसके जवाब उसे ढूंढने होंगे। कहर सबसे बचते बचाते ही यहाँ से जा रही थी क्योंकि यहाँ पर उसने अपने भाई और माँ को भी देखा था और वह नहीं चाहती थी कि वह उनका सामना करें। कहर अपने बच्चों के साथ पार्किंग एरिया में आ गई और एक एक करके तीनों को कार के अंदर बैठाया और खुद ड्राइविंग सीट पर आकर बैठ गई और बोली, बच्चों आज हम लोग रेस्टोरेंट जाएंगे तो क्या क्या खाओगे तुम लोग? तभी ईशान बोल, मम्मा डैडा कब आएंगे? दादा तुम्हारी जल्दी ही आ जाएंगे उन्होंने कहा था और वह पूछे थे कि तुम तीनों कैसे हो। मैंने उन्हें बता दिया कि तुम तीनों उन्हें बहुत मिस कर रहे हो, वह जल्दी ही आ जाएंगे। कहर अपने बेटे को प्यार से समझाते हुए कहा, तुम्हारे डैडा काम से गए हैं ना, तो हमें बार बार कॉल करके उन्हें डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए, इसलिए तुम लोग खुद से उन्हें कॉल करने के बारे में सोचना भी मत, समझ गए। कहर ने अपने बगल में बैठे विहान को दिखा जो अपनी आईपैड में अपनी छोटी छोटी उंगलियों से कुछ कर रहा था। उसके बेटे अभी से ना जान आईपैड में क्या क्या करते रहते हैं। एलविश ने अपना फोन निकाल और फोन पर किसी को कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए और थोड़ी देर बाद उसने फोन को रख दिया। उसने अपने मन के अंदर चल रहे शक को दूर करना था। वही डॉक्टर थॉमस ने लिस्ट को दिखा और सोचने लग, होना हो कि एलविश का कहर रघुवंशी के साथ कोई तो रिलेशन जरूर है। कहर अपने बच्चों के साथ रेस्टोरेंट गई और वहां पर उन लोगों ने लंच किया, फिर घर आ गए। इधर एलविश अपने ऑफिस में बैठा हुआ था और बिहार और अहान की मेडिकल रिपोर्ट्स को देख रहा था। उसके हाथ में उसका पेपर वेट था जैसे वह गोल गोल घूम रह रहा था और उंगलियों से टेबल को टाइप कर रहा था। उसके माथे के बीच में शिकांती जैसे साफ पता चल रहा था कि वह किसी गहरी सोच में डूबा हुआ है। अचानक से उसके चेहरे पर डेविल स्माइल आ गई। आज तीन दिन बीत गए थे। कहर अपने तीनों लाडलों को नहला रही थी। वह तीनों ही अब अपनी मम्मा से शर्माने लगे थे, पर कहर के लिए तो यह नॉर्मल था और अपने बच्चों को ऐसी हरकतें करते देखकर उसे हंसी आ रही थी। कहर जल्दी से उन्हें नहलाकर फ्री होना चाहती थी और फिर उसे तैयार भी होना था क्योंकि आज उसे कहीं इम्पोर्टेंट काम से जाना था। और आज समीर भी वापस आने वाला था। कहर अपने तीनों बेटों को उनके टॉवल से उन्हें लपेटा और एक एक करके तीनों को बेड पर लाकर बैठा दिया और बोली, अब अच्छे बच्चों की तरह तुम तीनों तैयार हो जाओ अपने कपड़े पहनकर, जब तक मामा भी आ रही है और शैतानी बिल्कुल भी नहीं वरना मार पड़ेगी, समझे। अपनी मम्मा की बात सुनकर वह तीनों एक दूसरे को देखने लगे और बोले, मम्मा आप कहाँ जा रहे सो? मम्मा आज एक बिजनेस मीटिंग के लिए जा रही है और उन्हें आने में लेट हो जाएगा, तो तुम तीनों मीना और बिना को बिल्कुल भी परेशान नहीं करोगे। अगर तुम दोनों ने ऐसा किया तो पिछली बार की तरह विहान तुम अगर कहीं भी गए ना तो उल्टा लटका कर तुम्हारा बम लाल कर दूंगी। अहान, विहान और ईशान ने जैसे ही अपनी मम्मा की धमकी सुनी तो वह डर गए और बोले, ओके मम्मा। वही एलविश भी मिरर के सामने खड़ा होकर अपनी ताई को एडजस्ट कर रहा था। उसके होठों पर डेविल स्माइल थी और वह खुद में ही बोला, आज तुम्हें बहुत बड़ा सरप्राइज मिलेगा Kahar Raghuvanshi, get ready for shock. Kahar ने अपने तीनों लाडलों को ठीक से समझाया कि वह उसकी फिक्र नहीं करेंगे और अपना ध्यान रखेंगे। कहर अपनी कार लेकर होटल से निकल गई। कहर ने आज नेवी ब्लू कलर शर्ट के साथ व्हाइट कलर की स्कर्ट पहनी थी और ब्लेजर। कहर इस वक्त एलिगेंट वुमेन लग रही थी। थोड़ी ही देर में कार विजिट लोकेशन पर पहुंच जाती है। उसने समुद्र की तरफ देखा और एक शिप को जो साइड में लगा हुआ था, कहर की मीटिंग वहीं पर थी। कहर जैसे ही कार से बाहर आई और शिप की तरफ बढ़ने लगी, वहां पर कुछ गार्ड खड़े थे। उन्होंने कहर आइडेंटिटी ली और फिर फोन कर किसी से कंफर्म करने के बाद उन्होंने कहर को जाने दिया। कार जैसे ही वहां पर पहुंची, एक बॉडीगार्ड उसे देखते हुए बोला, क्या आप कहर रघुवंशी हैं? कहर ने बॉडीगार्ड को अपना आइडेंटिटी कार्ड दिखाते हैं। गार्ड ने कहर को और बोला, आप मेरे साथ चलिए, मिस्टर रॉय आपका वेट कर रहे हैं। कहर ने हामी भर दी और उसे बॉडीगार्ड के पीछे पीछे चली गई। कहर ने शिप का इंटीरियर डिजाइन देखा। इनसाइड पार्ट काफी ज्यादा खूबसूरत और अच्छे तरीके से डिजाइन किया गया था। बॉडीगार्ड कहर को मिस्टर रॉय के पास लेकर आ गए। मिस्टर रॉय वहां पर पहले ही कहर का वेट कर रहे थे। उन्होंने जैसे ही कहर को देखा बोले, hello miss Kahar Raghuvanshi, welcome. Kahar mister Roy को देखी और बोली, thank you mister राय मुझे इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी देने के लिए। मिस्टर राय ने भी मुस्कुराते हुए कहा, हमें आपका काम पसंद आया, बाकी की फॉर्मेलिटी हो चुकी है और हम आपके सारे डिमांड्स को भी अप्रूव करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट रेडी हैं और अगर आप चाहे तो साइन कर सकते हैं, हम आज ही शुरू कर सकते हैं। कहर मुस्कुराते हुए कहा, ओके, आप एक बार मुझे अपनी कंडीशंस के पेपर दीजिए और फिर हम कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेते हैं। कहर ने अपनी बात मिस्टर राय सामने रखते हुए कहा। मिस्टर राय ने भी कहा, ओके। थोड़ी देर बाद कहर ने कॉन्ट्रैक्ट पेपर साइन कर दिया। मिस्टर राय का कंग्रेचुलेशंस मिस कहर रघुवंशी, उम्मीद है कि हमें आपके साथ काम कर अच्छा महसूस होगा। कहर बोली, thank you so much mister Rai. तभी मिस्टर राय ने कहा, thank you आप मुझे नहीं मेरे बॉस को बोलिए, उन्होंने आपके डिजाइन्स और आपका काम को देखते हुए इस प्रोजेक्ट को अप्रूव किया है। कहर ने चौंकते हुए कहा, आपके बॉस? मिस्टर राय ने कहा, यस मेरे बॉस। फिर उन्होंने कहा कि पीछे देखते हुए कहा, देखिए मैं बॉस भी आ गए, आप उनसे भी मिल सकती हैं। कहर मुस्कुराते हुए why not कहते हुए कहर पीछे मुड़ी और सामने से आ रहे शख्स को देखकर वह दंग रह गई। उसे बहुत बड़ा शौक लगा और उसके पैरों के लिए तले जमीन खिसक गई। सामने से आ रहे हैं शख्स ने भी नेवी ब्लू कलर का बिजनेस सूट पहन रखा था। उसने आंखों पर ग्लास लगा रखे थे और उसके चलने के तरीके में उसका रुतबा बता रहा था और उसके होठों पर छाई मुस्कान कुल मिलाकर वह दिखने में कतई जहर लग रहा था। उसके पीछे बाउंसर लगे हुए थे। उसे शख्स ने बाउंसर को साइड में जाने के लिए ऑर्डर किया। मिस्टर राय चलते हुए अपने बॉस के पास आए और बोले, welcome boss, यहाँ पर आने के लिए आपका शुक्रिया कहते हैं। उसने एलविश को ग्रीट किया। वही कहर की आंखें गुस्से से लाल हो गई और वह तेज आवाज में बोली, तुम। एलविश कहर की तरफ सिर उठाकर देखा और तिरछा मुस्कुराते हुए बोला, miss Kahar Raghuvanshi, nice you meet you again. Kahar ने गुस्से से कहा, तो ये तुम्हारा डर्टी गेम है, मुझे ये कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना है अभी और इसी वक्त। एलविश ने अपने ग्लास निकाल कर को दिखा। मिस्टर रोहित घबरा गए और उन्होंने कहर की तरफ देखते हुए कहा, कहर रघुवंशी, यह आप कैसा बिहेव कर रही है बॉस के साथ, आप जानती भी है कि यह कौन है? कहर मिस्टर राय की तरफ देखते हुए गुस्से में कहा, जो मैं आपकी बॉस को नहीं जानती और मुझे जाने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, मुझे ये कॉन्ट्रैक्ट अभी और इसी वक्त कैंसिल करना है और मैं आप लोगों के साथ काम करने में इंटरेस्ट नहीं हूँ। कहर की बात सुनकर एलविश की आंखों तीखी हो गई। वही एलविश ने गुस्से से मिस्टर राय को देखा तो मिस्टर राय ने घबराते हुए कहर के पास आए और बोले, कहर रघुवंशी, अपने कॉन्ट्रैक्ट पेपर्स शायद ठीक से देख नहीं, उनमें साफ साफ लिखा है कि आप एक बार कॉन्ट्रैक्ट साइन हो जाने के बाद आप उन्हें कैंसिल नहीं कर सकती। आप एक बार सोचिए कि इससे आपकी कंपनी की रेपुटेशन खराब हो जाएगी और अगर आप खुद से कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करती हैं तो आपको हमें 100 करोड़ देना होगा। कहर गुस्से से अपने दांत पीस लिए और वह मिस्टर राय की तरफ देखते हुए चिल्लाकर बोली, आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया कि आपका बॉस यह आदमी है? अगर आप मुझे पहले ही बता देते तो मैं ये कॉन्ट्रैक्ट मर जाती, लेकिन साइन नहीं करती क्योंकि मुझे इस आदमी की शक्ल बर्दाश्त नहीं होती। How can you से कि मैं इसके साथ कैसे कम कर सकती हूँ, इसके साथ एक दिन भी कोई नहीं रह सकता।
एलविश ने जब कहर के मुंह से इतनी जहरीले जहरीले शब्द सुने तो उसकी आंखें गुस्से से तीखी हो गई और वह कहर पर गुस्सा करते हुए बोला, माइंड your language कहर रघुवंशी, तुम्हारे सामने कोई ऐरा गहरा शख्स नहीं खड़ा। एलविश ने जब कहर के इतने कड़वे शब्दों को सुना तो वो गुस्से से उसे घूरने लगा। कहर के शब्दों ने उसके दिल में जैसे आग लगा दी थी। सर, मुझे ये कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना है, एनी कॉस्ट में इस आदमी के साथ काम नहीं कर सकती, कहर ने एलविश की तरफ देखते हुए गुस्से से कहा। एलविश गुस्से से कहर के पास आया और दांत पीसते हुए बोला, अपनी जुबान संभाल कर बात करो कहर रघुवंशी, ये मत भूलो कि तुम्हारे सामने कौन खड़ा है, मैं यहाँ खड़े खड़े तुम्हारा नाम और निशान मिटा दूंगा। एलविश के धमकी सुनकर कहर ने फिर से मुस्कुराते हुए कहा, और तुम कर भी क्या सकते हो लोगों को डराने और धमकाने के सिवा तुम्हें कुछ आता भी है कुछ, और तुम्हें क्या लगता है कि मैं तुम्हारे इन शब्दों से डर जाऊंगी? तो एलविश अग्निवंशी, मैं तुम्हारी धमकियों से नहीं डरती। जब मिस्टर रॉय ने कहर और एलविश के बीच की बहस को देखा तो वो डर गए। उन्हें डर था कि कहीं एलविश अग्निवंशी कहर को यहाँ समुद्र में ना फेंक दे, क्योंकि वो एलविश के खौफ से वाकिफ थे कि वो क्या कर सकता है। मिस्टर रॉय को लगा कि उन्हें ही बात संभालनी होगी, इसलिए उन्होंने जल्दी से केहर और एलविश के बीच में आते हुए कहा, मिस्टर अग्निवंशी और मिस रघुवंशी, प्लीज आप दोनों कोऑपरेट करिए, अगर आप दोनों ऐसे ही लड़ते झगड़ते रहेंगे तो हम बात का सॉल्यूशन कैसे निकालेंगे? कहर ने गुस्से से चिल्लाते हुए कहा, सॉल्यूशन फॉर what? जब मैंने सीधा सीधा कहा कि मुझे ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं करना तो आप मुझे फोर्स नहीं कर सकते। कहर की बात सुनकर एलविश ने अपने दांत पीस लिए। उसने तो सोचा था कि केहर उससे डर जाएगी, लेकिन ये तो और ज्यादा अकड़ गई है और उस पर ही भड़क रही है और चिल्ला रही है। इन फाइव सालों में बहुत कुछ बदल गया था, केहर का उसको लेकर डर भी बदल गया था। अब वह बहुत ज्यादा एलिगेंट और और डिसेंट हो गई थी। मिस्टर रॉय ने कहर और एलविश की तरफ देखते हुए कहा, प्लीज आप दोनों ऐसा बिहेव मत करिए, आप दोनों की रेपुटेशन पर असर पड़ेगा। कहर और एलविश ने गुस्से से एक दूसरे को देखा, फिर दोनों ने अपना मुंह फेर लिया। वहीं दूसरी ओर कहर के लाडले अपने कमरे में बैठे हुए थे और अपनी मम्मा को मिस कर रहे थे। उन्हें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। आहान ने ईशान से पूछा, तुम्हें क्या लगता है कि मम्मा कहाँ गई होगी? ईशान और विहान ने आहान को घूरते हुए कहा, मम्मा काम से गई हैं, तुम अपना काम करो, मुझे मम्मा की याद आ रही है, आहान ने मुंह बनाते हुए कहा। इधर शिप पर कहर और एलविश आमने सामने बैठे हुए थे। उन दोनों के बीच में डॉक्यूमेंट रखे हुए थे और मिस्टर रॉय उन दोनों के साइड में बैठे हुए थे और दोनों को ही देख रहे थे। वही वो दोनों एक दूसरे को ऐसे देख रहे थे जैसे दोनों खून एक दूसरे के के प्यासे हो। मिस्टर राय ने कहर की तरफ देखते हुए कहा, miss Kahar please be professional, आप एक बार डॉक्यूमेंट दोबारा रीड करिए और अगर आप हमें कंपनसेशन के रूप में 100 करोड़ पे करने के लिए तैयार है तो आप इस कॉन्ट्रैक्ट से आज़ाद हो सकती हैं। एडवाइस आपको ये कॉन्ट्रैक्ट लेना ही होगा, आपको किसी ने फोर्स नहीं किया था, आपने खुद इसे साइन किया है, आप अपने सिग्नेचर भी देख सकती हैं, ये सब कुछ लीगली हुआ है। कहर ने अपना हाथ टेबल पर रखा और मिस्टर रॉय की तरफ देखते हुए बोली, mister Roy I respect you but please मेरी बात समझने की कोशिश करिए, हम साथ में काम नहीं कर सकते और इतना बड़ा अमाउंट आप भी जानते हैं कि मैं पे नहीं कर सकती हूँ, प्लीज कोई बीच का रास्ता निकालिए। एलविश जो अभी तक दोनों की बातें सुन रहा था वो गुस्से में बोला, ये कोई मजाक नहीं चल रहा है कि कॉन्ट्रैक्ट साइन करो और उसके बाद कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करो, मुझे ऐसे लोग बिल्कुल पसंद नहीं जो अपने काम से भागे या तुम्हारे अंदर कैपेबिलिटी नहीं है कि तुम काम करने लायक नहीं हो, तुमने इंडस्ट्री में अपना नाम यूं ही बना लिया है। कहर रघुवंशी, मैंने तो सुना था कि कहर रघुवंशी जो भी कॉन्टैक्ट हैंडल करती है वो परफेक्ट होता है, वो सबसे फेमस थी, शायद तुमने पैसे देकर फैलाए होंगे। एलविश की बात सुन कहर ने दांत पीसते हुए कहा, तुमने मुझे खुद की तरह समझ रखा है एलविश अग्निवंशी। एलविश के शब्दों ने कहर के प्रोफेशन पर उंगली उठा दी थी जो कि कहर को बिल्कुल मंजूर नहीं था। कहर गुस्से से बोली, तुमने जो किया है एलविश अग्निवंशी, मैं इसे याद रखूंगी तो ठीक है, मैं कॉन्ट्रैक्ट लेने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मेरी कुछ शर्तें हैं। जैसे कि क्या? एलविश ने कहर से सवाल करते हुए पूछा। मेरी पहली शर्त यह है कि मेरे काम के बीच में तुम्हारी फैमिली इन्वॉल्व नहीं होगी, मैं कुछ भी करूंगी वो मेरे प्रोफेशनल काम के अंदर एंटर नहीं करेंगे और मेरी पर्सनल लाइफ को टारगेट नहीं किया जाएगा। और मेरी दूसरी शर्त यह है कि मैं तुम्हारे अंकल की बेटी का मैरिज कॉन्ट्रैक्ट पेपर साइन किया है, उन्हें मेरे साथ कॉपरेट करना होगा और मेरी प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ को एक दूसरे से मिक्स नहीं किया जाएगा और मेरी फैमिली को कोई टारगेट नहीं करेगा, अदरवाइज मैं वहीं पर कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दूंगी और अगर तुम चाहो तो मुझ पर कैस कर सकते हो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मिस्टर एलविश रघुवंशी क्वीश का सवाल सुन कहर ने जवाब देते हुए कहा। एलविश और कहर एक दूसरे को आमने सामने बैठे एक दूसरे को घूर रहे थे क्योंकि सब कुछ सॉर्ट आउट हो चुका था। कहर ने कॉन्ट्रैक्ट एक्सेप्ट कर लिया था क्योंकि एलविश ने उसकी सारी कंडीशंस को अप्रूव कर दिया था। कहर कॉफी पी रही थी और एलविश भी अपनी कॉफी पी रहा था। माहौल गर्म था और मिस्टर राय दोनों के बीच में पिस रहे थे। थोड़े वक्त बाद कहर अपने कार में थी और घर वापस लौट रहे थे। उसका पूरा मूड खराब हो चुका था, उसे गुस्सा आ रहा था लेकिन अब वह चाहकर भी कुछ नहीं कर सकती थी। कहर को अब अपने बेटों की बहुत जरूरत है, उन्हें देखने के बाद ही उसको सुकून मिलेगा, इसलिए वह सीधा घर जा रही थी। पर रास्ते में ही उसे स्वीट शॉप दिख गई और वह यहाँ की सबसे फेमस स्वीट लेकर अपने होटल वापस आ गई।
जैसा कि कहर को उम्मीद थी, उसके तीनों बेटे दरवाजे पर बैठकर ही उनका इंतजार कर रहे थे। जब कहर ये देखा तो उसकी आंखें नम हो गई। उसके तीनों बेटा उसे कितना प्यार करते हैं। अहान, विहान, ईशान ने जब कहर को देखा तो वह भागते हुए कहर के पास आए और उसके पैरों से लिपट गई और बोले, मम्मा आप आ गए। कहर ने तीनों बेटों के बालों में हाथ फेरा और बोली, हाँ मम्मा आ गई, तुम तीनों यहाँ क्या कर रहे हो? बीना और नीना ने कहर को देखते हुए कहा, ये तीनों आपका बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं और हमसे न जाने कितनी बार पूछ चुके हैं कि मम्मा कब आएंगे, आपके लिए परेशान हो रहे थे तीनों। कहर ने जब ये सुन तो वह अपने तीनों बेटों को गले लगाते हुए बारी बारी से उनके माथे को चूमते हुए बोली, माँ ने कहा था ना कि फिक्र मत करना, क्या तुम तीनों ने लंच किया? कहर अपने बच्चों के लिए जो स्वीट्स लेकर आई थी उसने देते हुए कहा, ये तुम तीनों के लिए। कहर ने दूसरा बॉक्स दिया और रीना को देते हुए कहा, यह आप लोगों के लिए। अहान और विहान, ईशान तीनों ही भागकर स्वीट के बॉक्स को टेबल पर रखे और रख और खोलते हुए देखने लगे कि उनके मम्मा उनके लिए क्या लेकर आई हैं। जैसे उन्होंने बॉक्स खोल स्वीट को देखकर तीनों ही खुश हो गए और उन्होंने दो दो स्वीट्स अपने दोनों हाथों में पकड़ लिया। ये देखकर तो कहर भी हंसी नहीं रुक पाई। कहर अपने तीनों बच्चों के साथ वक्त बिता रही थी। वही एलविश शीट पर ही खड़ा था और कुछ सोच रहा था। तभी पीछे से जयत ने आकर कहा, तो आगे क्या सोचा है? एलविश नहीं गहरे समुद्र को देखते हुए कहा, गहराई में डूब जाना है, मोहब्बत का आशियाना की कुछ यूं बसाना है, तुझे बर्बाद कर दूं दिल की ख्वाहिश है, पर तेरे जख्मों ने मुझे ये बात कर दिया, इसका पसाना भी तो तू है। सब कुछ सर के ऊपर से चला गया, जाट ने मुंह बनकर कहा। शाम का वक्त, वही दो शख्स आपस में बहस कर रहे थे। उनकी कन्वर्सेशन सीरियस थी। मैंने अपनी आंखों से उसे दिखा, वह जिंदा है और इतने साल बाद वापस लौट आई है, ऐसा कैसे हो सकता है? एक औरत झुंझला कर बोली। वह परेशान लग रही थी और इधर उधर चल रही थी। हम इतने दिनों से जिसे मरा हुआ समझ रहे थे वह जिंदा है, मरे हुए शख्स वापस कैसे आ सकते हैं? फाइव साल बीत चुके हैं। मुझे लगता है आपको गलतफहमी हुई है। फाइव साल पहले वह जा चुकी थी और वह वापस क्यों आएगी? मैं रधी नहीं हूँ, मैं अपनी इन्हीं आंखों से उसे देखा है और वह कोई और नहीं कहर रघुवंशी थी। मैंने उसे अस्पताल में देखा, वह आ चुकी है। एक औरत बेचैनी से बोले, अगर कहर रघुवंशी ने एलविश को सच बता दिया तो हम लोग खत्म हो जाएंगे, सब कुछ खत्म हो जाएगा और बर्बाद हो जाएगा, हमारे इतने सालों की मेहनत पर पानी फिर जाएगा। आप रिलैक्स हो जाइए, ऐसा कुछ नहीं होगा, आपको ज्यादा ही सोच रही है, तुम समझ नहीं रहे हो। एलविश अग्निवंशी के सामने जिस दिन सच आ गया ना, वह हम में से किसी को नहीं छोड़ेगा कि फाइव साल पहले जो कुछ भी हुआ था उसके पीछे हम हैं। और कहर रघुवंशी इतने साल बाद वापस क्यों आई है? क्या उसे सारा सच पता चल चुका है? वह जिंदा कैसे बच गई? हमने तो उसे खुद अपने हाथों से मारा था ना। मुझे लगता है कि आपने किसी और को देखा है और आप उसे कहर रघुवंशी समझ रही है, अगर उसे आना होता तो वह डायरेक्ट हमारे घर में आती, ना कि आपसे एक्सीडेंटली मिलती। हो सकता है कि यह उसका प्लान हो हमें फंसाने का। देखिए मुझे लगता है कि हमको ज्यादा ही सोच रहे हैं, वह लड़की कहर रघुवंशी नहीं हो सकती, आप जानती है ना कि हमने खुद अपनी आंखों से उसे मरते हुए देखा था। फाइव साल बाद अगर ये लौटकर आई है तो ये कौन है हमें जानना होगा, और अगर यह कहर रघुवंशी है तो इसको दोबारा हमारी जिंदगी से जाना होगा। अगर यह जिंदा रही तो हम जिंदा नहीं रह पाएंगे। एलविश अग्निवंशी हमें जीते जी जला देगा। सो अभी कहानी जारी रहेगी।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे।